हाई फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब हम उमीद करते हैं कि आप स्वच्छे होंगे आज हम आपको लेडिस पैंट की कटिंग पेपर पे कट करके बताएंगे तो चलिए हम इसको आपको कटिंग करना बताते हैं तो सबसे पहले टू इंच हम उपर एक्सटा ले लेंगे और इसी ल हम यहां से एक सिधी लाइन ले लेंगे अ उसके बाद हम यहां पर हिप मसेर्मेंट लेंगे हिप मसेर्मेंट हम आट इंच पर ले रहे हैं इंच हम आण को अ यहां से भी एक सिधी लाइन खेंचे लेंगे हम आगी हम परिक्ता मसेर्मेंट लेंगे अन्यानि हम आसन हम वसी लाजन नहीं तो आसन हम मअपर है इंच है अब यहां पे हमारा जो हीप जो 36 है उसमें उसका मार्क लगा लेंगे हम जहां हमने हीप मसेमेंट लिया है और जो हमारा क्रोश लेंटेनी आसन है वहां भी सेम नौ इंच पर ही मार्क करेंगे और अब यहां पर भी सिधी लेंट लेते हैं और यहां से हम टू इंच एक्सटार लेंगे और साइज के अनुसार अगर ज्यादा है भी साइज रहेगा तो धाई इंच साव दो इंच तीन इंच भी ले सकते हैं तो हम यहां पर टू इंच लिए है और यहां पर हलकी राउंड शेफ देंगे और अब हमारा जो सेंटर मार्क है क्रा सुरी आसन याने क्रोच एरिया का वहां से हम मोरी का मसेल्मेंट लेंगे तो हम पहले सेंटर मार्क कर लेते हैं तो सेंटर मार्क हमार नौ इंच का सर पांच इंच आ रहा है वहां पर लिए हैं और अब यहां से भी एक सीधी लाइन ले लेते हैं अब हम यहां से त्री इंच है तो दोनों तरफ त्री त्री इंच लेंगे तो हमारा छे इंच बाटम हो जाएगा और यहां जो हमारा क्रोश एरिया है और जो निचे का बाटम जो निसान है वहां तक इस लेंड को मिला देंगे तो यह हमारा फ्रंट पार्ट कटिंग हो गई यह मारा फ्रंट पार्ट है अब हम इसको कट कर लिए तो हमने आपे कट कर लिया है और यहां से टूटू इंच एक्स्टा रखेंगे यह कट सॉरी कटिंग करने से पहले कि टूटी इंच इसमें हम एक्स्टा रख रहे हैं ताकि आप अच्छी से समझ सकें अगर आप कटिंग करके रखते हैं तो ज्यादा अच्छा होगा क्योंकि कपड़े पर बार बार आपको नाप लेने की ज़रूत नहीं पड़ेगी आप किसी भी साइज का अगर बना रहे हैं तो इसकी पैटन आप पहले से बना कर रख लेते हैं तो आपके समय की भी पचत ह होती है और आपके लिए आसान हो जाता है कटिंग करना तो यहां भी जैसे देखें टूटी इंच हमने एक्स्टर लिया है यह हमारा बैक पार्ट जो तू इंच जिसमें लेंगी पैंट में वह हमारा बैक पार्ट का पिछे का हिस्सा अगर आपको आशन के पास भी दिखा आते है के लिएya है कि यह हमार बैक इसका पिस बिए में भी जात है तो चलिए अब हम फिर से आपको कट करके दिखा देते हैं यह देख रहे हमने फ्रॉंट कटिंग कर लिए यह डबल पेपर पर नहीं है सिंगल पर है आप चाहे तो पहले आपको हम बैक की बता देते इसमें भी सेम है जैसे हमने आपको बताया था टूटू इंच एक्सटा रखना है तो वैसे हमने मैंने हमने फ्रंट और बैक की कटिंग कर लिए आप चाहें तो कपड़ाइब डबल फोड करके आप बैक और फ्रंट की कटिंग कर सकते हैं तब तक के लिए आप लोग किस्